Hello students, welcome back to your favourite channel Kritika BALLB। हम लोग CrPC का पेपर डिस्कस कर रहे हैं llb 4 semester का, जिसमें कि 70 क्वेश्चन तक हम लोगों ने देख लिए थे। इस वीडियो में हम लोग 71 से 100 तक क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। और पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका है कि किसी मामले में विचारण समाप्त होने के बाद निम्नलिखित में से कौन सा आदेश पारित किया जा सकता है। तो जैसे ही आ, कोई भी मामले में जो ट्रायल चल रहा था वो ख़त्म हो जाएगा तो जो मजिस्ट्रेट है वो कौन सा निर्णय दे सकता है। तो यहाँ पर है कि केवल बरी करने का आदेश दिया जा सकता है या केवल दोष सिद्धि का या आदेश निर्वहन का, और ऑप्शन डी है कि या तो बरी करने का आदेश या फिर दोष सिद्धि का। तो आपका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी। जैसे ही ट्रायल ख़त्म होगा तो मजिस्ट्रेट या तो जो है बरी कर देगा उसको, एक्विट कर देगा, ठीक है, और या फिर उसका कन्विक्शन कर देगा, यानी दोष सिद्धि कर देगा, ठीक है। ये दो आदेश दे सकता है। नेक्स्ट है दंड प्रक्रिया संहिता 1973 की धारा 236 पिछली दोष सिद्धि के परिणाम स्वरूप बढ़ी हुई सजा के लिए दायित्व के मुकदमे के रूप में प्रक्रिया का एक विशेष रूप निर्धारित करती है। यह खंड पहले परीक्षण के लिए लागू है। तो इसके ऑप्शन है केवल सत्र न्यायालय या केवल न्यायिक मजिस्ट्रेट की अदालत या ए बी दोनों, या फिर ऑप्शन है डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए, केवल सत्र न्यायालय, ठीक है। ऐसा जो है केवल सत्र न्यायालय कर सकता है। नेक्स्ट, दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा के तहत सहायक लोक अभियोजक की नियुक्ति की जाती है? तो इसके ऑप्शन है धारा 20, धारा 24 या धारा 13 या धारा 25। तो आप लोगों को मालूम है जो लोक अभियोजक है उसकी नियुक्ति 24 के अंतर्गत की गई है और जो सहायक लोक अभियोजक है उसकी नियुक्ति जो है धारा 25 के अंतर्गत की गई है। तो इसका सही जवाब है आपका option number D. Next question है कि एक कार्यकारी मजिस्ट्रेट को धारा 167 के तहत अधिकतम अवधि के लिए रिमांड देने का अधिकार है। अधिकतम जो है कितनी अवधि तक रिमांड देने का अधिकार है? तो इसके ऑप्शन है 15 दिन, 7 दिन या 60 या 90 दिन। तो इसका सही जवाब है आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी, 7 दिन तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संक्षिप्त विचार, जिसको समरी ट्रायल भी कहते हैं, के संबंध में CrPC के प्रावधानों की कौन सी धाराएं दी गई हैं। तो इनमें कौन कौन सी धाराओं में जो है समरी ट्रायल का प्रावधान दिया गया है। तो इसके ऑप्शन है धारा 360 से लेकर के 365 या 260 से लेकर के 265 या 265 से लेकर के 258 या 180 से लेकर के 190। तो ये तो बिल्कुल ही नहीं होगा ये दोनों, ठीक है। अब इन दोनों में आप लोग गेस करिए कि इनमें कौन सा इसका सही आंसर होगा।
याद करिए हमने फर्स्ट पार्ट जब बनाया था तो उसमें आप लोगों को बताया था कि सेशन ट्रायल जो है कहाँ से कहाँ तक दिया गया, संक्षिप्त विचारण ये कहाँ तक दिया गया है, ठीक है, या समरी ट्रायल और वारंट ट्रायल, इनके बारे में हमने धाराएं बताई थी। तो अब इसका जो है समरी ट्रायल का जो है करेक्ट आंसर है आप लोगों का ये धारा 260 से लेकर के 265 तक, इसमें दिया गया है संक्षिप्त विचारण के प्रावधान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपराधिक प्रक्रिया संहिता के तहत गलत जगह पर किए गए मुकदमे का क्या असर होगा? तो इसके ऑप्शन है नष्ट, स्वयं नष्ट हो जाएगा या न्याय की विफलता के कारण खराब हो जाएगा, या ऑप्शन सी गंभीरता देखी जाएगी, या सत्र न्यायाधीश को भेज, सत्र न्यायाधीश के पास भेजा जाना है। तो इसका सही जवाब है आप लोगों का option number B. Next question है कि संक्षेप में विचारण में यानी समरी ट्रायल में न्यायालय को किस परीक्षण प्रक्रिया का पालन करना चाहिए? तो इसके ऑप्शन है सत्र परीक्षण के लिए जो प्रक्रिया है, या वारंट परीक्षण के लिए प्रक्रिया, या सम्मन परीक्षण के लिए प्रक्रिया, या कोई कोई विशिष्ट प्रक्रिया निर्धारित नहीं है। तो समरी ट्रायल में जो है सम्मन परीक्षण के लिए जो प्रक्रिया है उसका पालन किया जाएगा। क्वेश्चन है आपका कि धारा 27 के अनुसार एक किशोर को निम्न से कम आयु का व्यक्ति माना जाता है, तो किसको कहा जाएगा किशोर? तो इसका सही जवाब है आप लोग ऑप्शन नंबर बी, जिसके अठारह वर्ष से कम आयु का होगा व्यक्ति तो उसको किशोर माना जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, CrPC के संशोधन 2008 के अनुसार धारा दो ब क के तहत जो नई परिभाषा डाली गई वो किसकी थी? याद करो हमने बताया था टू डब्ल्यू में आप लोगों को बताया था, समन मामले के बारे में बताया गया है, और उसी के साथ जो है आप लोगों का जोड़ा गया था विक्टिम की परिभाषा, जिसमें डब्ल्यू ए में विक्टिम की परिभाषा जोड़ी गई थी। तो इसको, इसका सही जवाब क्या है आप लोगों का? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, पीड़ित की परिभाषा जोड़ी गई थी, ना कि पीड़ित मुआवजा या पीड़ित मुआवजा योजना, ऐसा कुछ नहीं जोड़ा गया था, ठीक है। नेक्स्ट है, कोई भी कार्यवाही जिसके दौरान शपथ पर साक्ष्य लिया जाता है कहलाती है। कोई भी ऐसी कार्यवाही जिसके दौरान जो है शपथ पर साक्ष्य लिया जाता है तो इस कार्यवाही को क्या कहते हैं? पूछताछ, जांच या न्यायिक कार्यवाही या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी, न्यायिक कार्यवाही, ठीक है, इसको जुडिशियल प्रोसीडिंग कहते हैं। नेक्स्ट, भारतीय दंड संहिता के तहत सभी अपराधों की दंड प्रक्रिया संहिता के प्रावधानों के अनुसार मुकदमा चलाने की शर्त किस धारा में निहित है? तो इसके ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए धारा पाँच या धारा चार या धारा तीन या धारा छः। तो इसका सही जवाब है आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी धारा चार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपराधिक प्रक्रिया का विषय भारत के संविधान की निम्न में से किस सूची में दिया गया है? तो ऑप्शन है संघ सूची, राज्य सूची या समवर्ती सूची, ऑप्शन डी या तो ए या तो बी। तो इसका सही जवाब है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी, समवर्ती सूची, ठीक है।
तो आपराधिक प्रक्रिया के जो विषय हैं तो भारतीय संविधान के समवर्ती सूची में दिए गए हैं। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा दंड उच्च न्यायालय पारित कर सकता है? जो हाई कोर्ट है वो इनमें से कौन सा दंड पारित कर सकता है? मृत्युदंड या आजीवन कारावास या कठोर कारावास या कानून के द्वारा अधिकृत कोई भी सजा। तो इसका सही जवाब है आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी, कानून द्वारा अधिकृत कोई भी सजा जो है दे सकता है। नेक्स्ट है कि एक पुलिस अधिकारी को उचित संदेह है कि के एक हत्या के मामले में शामिल है, उसके लिए संभव है, तो ऐसे में जो है पुलिस क्या कर सकता है? पुलिस अधीक्षक को सूचित करे या फिर उस क्षेत्र के मजिस्ट्रेट को सूचित करे या बिना वारंट के के को गिरफ्तार करे या मजिस्ट्रेट से वारंट प्राप्त करे। तो उसका सही जवाब है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, बिना वारंट के वो जो है के को गिरफ्तार कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि CrPC की कौन सी धारा बलात्कार पीड़ित की चिकित्सा जांच से संबंधित है? इसके ऑप्शन है धारा एक या एक का, एक सौ छियासी या फिर एक सौ का। तो इसका सही जवाब है आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी, धारा एक सौ चौंसठ का। नेक्स्ट है, एक जांच रिपोर्ट में शामिल होना चाहिए। एक जांच रिपोर्ट में क्या क्या शामिल होना चाहिए? तो अभियुक्त का नाम, मृत्यु का स्पष्ट कारण, हथियारों का विवरण या घटनाओं का विवरण। तो इसका सही जवाब है आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी, मृत्यु का स्पष्ट कारण होना चाहिए, ठीक है, मृत्यु का स्पष्ट कारण जो है जांच रिपोर्ट में शामिल होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सामान्यतः विचारण का स्थान है। विचारण जो ट्रायल चलाया जाएगा उसका स्थान क्या होगा? जहां अपराध किया गया है या जहां पीड़िता रहती है या जहां आरोपी रहता है या जहां प्राथमिकी यानी आपकी जो फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट है एफआईआर दर्ज करी जाती है। तो इसका सही जवाब है आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए, जहां पर अपराध किया गया है वहीं पर जो है ट्रायल चलाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 204 के तहत आरोपी को समन या वारंट जारी करने से पहले शिकायतकर्ता द्वारा गवाहों की सूची दाखिल करना, यानी शिकायतकर्ता के द्वारा गवाहों की सूची दाखिल करना ये कैसा है, मैंडेटरी है या डायरेक्टरी है, यानी अनिवार्य है या जो है निर्देशिका है। तो इसका सही जवाब है आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, अनिवार्य है, ठीक है, तभी जो है आरोपी को समन और वारंट जारी करेगा किया जाएगा जब जो है शिकायतकर्ता गवाहों की पहले जो है सूची न्यायालय में प्रस्तुत कर दे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी विशिष्ट अभियोग के सटीक निरूपण को कहा जाता है। ये वाला क्वेश्चन हम लोग जब पिछला पार्ट पार्ट टू में जो है क्वेश्चन डिस्कस कर रहे तो वहाँ पर मिला भी था, उसको चार्ज कहा जाता है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं अभियोजक और अभियुक्त को गवाहों को वापस बुलाने की अनुमति कब दी जाती है? जो अभियोजक और अभियुक्त हैं उनको जो है गवाहों को वापस बुलाने की अनुमति कब दी जाती है? तो इसके ऑप्शन है अदालत को आरोपी को आरोप स्पष्ट करना होता है जब, या फिर जब आरोपी जिरह करना चाहता है, या फिर जब कोई आरोप न्यायालय द्वारा बदला या जोड़ा जाता है, या फिर उपरोक्त में से सभी परिस्थितियों में। तो इसका सही जवाब है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, सी इसका सही जवाब है। जब आरोप जो है न्यायालय के द्वारा बदला या जोड़ा जाता है तब जो है गवाहों को वापस बुलाने की अनुमति दी जाती है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि आरोपी को CrPC की धारा 232 के तहत बरी नहीं किया जाता है तो अदालत उसे प्रवेश करने के लिए कहती है। प्रवेश नहीं होना चाहिए, यहाँ पे पेश होना चाहिए, ठीक है, पेश करने के लिए कहती है। क्या पेश करने के लिए कहती है? ये क्वेश्चन भी रिपीट हो गया है, ठीक है, हम लोगों ने अभी पीछे देखा था। इसमें क्या है कि जब न्यायालय जो है किसी भी आरोपी को बरी नहीं करती है तो फिर उसको अपना बचाव प्रस्तुत करने के लिए कहती है, ठीक है, उसका डिफेंस प्रस्तुत करने के लिए कहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मजिस्ट्रेट द्वारा समन मामले की सुनवाई में, मजिस्ट्रेट के द्वारा समन मामले की सुनवाई में आ, क्या करना चाहिए? आरोप तय किए जाने चाहिए या फिर आरोप तय करने की ज़रूरत नहीं है, या आरोप तय किए जा सकते हैं बशर्ते कि आरोपी को आपत्ति ना हो, या ऑप्शन डी केवल आरोप का सार बताना है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, केवल आरोप का सार बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक न्यायाधीश और मजिस्ट्रेट की शक्तियों और कर्तव्यों का प्रयोग या पालन किया जा सकता है। इसके ऑप्शन है कार्यालय में उनके उत्तराधिकारी द्वारा, या फिर अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश द्वारा, या सहायक सत्र न्यायाधीश द्वारा, या मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट के द्वारा। तो इसका सही जवाब है आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए, कार्यालय में उनके उत्तराधिकारी द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा दो सी परिभाषित करती है, यानी टू सी जो है परिभाषित करती है किसकी परिभाषा? याद करिए हमने आप लोगों को बताया था कि जो है कॉग्निजेबल ऑफेंस जो होते हैं उनको डिफाइन किया गया है आपका धारा दो सी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर एक है, क्या है? तो ये एक प्रक्रियात्मक कानून है, ठीक है, प्रोसीजरल लॉ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही संज्ञेय अपराध का क्या अर्थ है? तो संज्ञेय अपराध का अर्थ है ऐसे अपराध जिसमें जो है पुलिस बिना वारंट के जो है किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपराधिक प्रक्रिया संहिता के तहत एक संदर्भ दिया जा सकता है, तो ये रेफरेंस जो है किसको दिया जा सकता है? तो इसका ऑप्शन है option number B correct, high court को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दंड प्रक्रिया संहिता के तहत पुनरीक्षण की शक्ति का प्रयोग करते हुए उच्च न्यायालय या नहीं कर सकता। उच्च न्यायालय क्या नहीं कर सकता है? आरोपी की बरी नहीं कर सकता है, या फिर दोष मुक्ति के निष्कर्ष को दोष सिद्धि में बदलना या आरोपी को जमानत देना या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है आप लोग का ऑप्शन नंबर बी, दोष मुक्ति के निष्कर्ष को दोष सिद्धि में नहीं बदल सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपराध परिभाषित किया गया है, तो अपराध कहाँ परिभाषित किया गया है? वैसे CrPC में तो कहीं नहीं परिभाषित किया गया है, ठीक है। तो इसका आंसर है उपरोक्त में से कोई नहीं। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए आईपीसी में कहाँ दिया गया है, तो याद रखना कि धारा 40 में जो है आईपीसी में इसकी डेफिनेशन दी गई है अपराध की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, आपसे पूछा गया है। एक तरफ धारा दी गई है, दूसरी तरफ जो है आपसे पूछा गया है कि इसमें जो है किस धारा में जो है क्या दिया गया है। तो क्यू में हमने याद करो बताया था आपको, क्यू में प्लीडर की परिभाषा दी गई है, ठीक है। और आई से याद करने के लिए बताया था जो जुडिशियल प्रोसीडिंग है तो उसमें जो है नई कार्रवाई दी गई है, ठीक है। फिर इसके बाद जो है पूछताछ को टू जी में दिया गया है। तो इसका सही जवाब है आप लोगों का option number C, police station की परिभाषा जो है टू क्यू ओ में, टू ओ में नहीं दी गई है, पुलिस स्टेशन की परिभाषा दी गई है टू एस में दी गई है, ठीक है। और तो फिर टू ओ में क्या दिया गया है, तो टू ओ में दिया गया है पुलिस थाने का भारसाधक अधिकारी। तो ये परिभाषाएं भी याद रखना आप लोग, ठीक है। टू जी में इंक्वायरी और टू आई में न्यायिक कार्यवाही और टू ओ में दिया गया पुलिस थाने का भारसाधक अधिकारी, टू एस में दिया गया पुलिस स्टेशन और टू क्यू में दिया गया पुलिस, ठीक है। तो ये आप लोगों का रहा। तो चलिए ठीक है, हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करते हैं। इस वीडियो को थोड़ा जल्दी जल्दी से डिस्कस करते हैं। अब नेक्स्ट आप लोगों का CrPC का होगा, उसको सॉरी सीबीसी का होगा, उसको हम लेकर के जल्दी आएंगे, ठीक है।